Hello everyone, welcome to School Diaries. इस वीडियो में करते हैं क्लास फोर का English. सो लास्ट वीडियो में हमने एक पोएम किया था वेयर गो द बोट्स। इस वीडियो में करेंगे हमारा lesson number three Elias Leo Tolstoy. So ये है आपका लेसन नंबर थ्री Elias. तो Elias जो है किसी का नाम है। सो देखते हैं उसके ऊपर ये स्टोरी भी है। तो चलिए हम स्टोरी को पढ़ते हैं। उससे पहले देखिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं कि do you think the people shown in the pictures are happy. क्या आपको लगता है इस पिक्चर में जो लोगों को दिखाया गया है वो खुश हैं? तो यस है ना, उनके फेशियल एक्सप्रेशन से हमें यही पता चल रहा है कि वो हैप्पी हैं, तो आप यस लिखेंगे। Then then पूछा है कि what makes you happy, आपको कौन सी चीज़ है जो हैप्पी करती है, जो खुश कर देती है। तो आप अपना आंसर लिखिए कि आपको क्या चीज़ हो जाने पर आपको खुशी मिलती है। What makes your parents happy, आपके पेरेंट्स कब खुश होते हैं। ठीक है, तो ये सब पर्सनल क्वेश्चंस हैं, आप तरीके से इसको फिल कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर मैचिंग दी गया है, मैचिंग दिया गया है, मेल एनिमल्स को फीमेल एनिमल के साथ मैच करना है। तो चलिए देखते हैं। देखिए हॉर्स मतलब जो मेल हॉर्स होता है, ठीक है, तो उसका फीमेल को हम क्या बोलेंगे, उसके फीमेल को हम बोलेंगे मेयर। ठीक है, देन शीप, शीप के फीमेल को क्या बोलेंगे, सो फीमेल शीप को हम बोलेंगे यू. ठीक है, तो हम यहाँ पे यू से मिला देते हैं। देन डियर, फीमेल डियर को हम क्या बोलेंगे, डो। ठीक है, फीमेल डियर को बोलेंगे डो। फॉक्स के फीमेल को हम बोलेंगे विक्सन और बुल के फीमेल को हम बोलेंगे काउ, जो गाय होती है। ठीक है, तो आपको ऐसे इन जेंडर्स को मैच करना है। तो चलिए अभी हम स्टोरी की तरफ चलते हैं। देखिए स्टोरी के पहले यहाँ पर उसके राइटर के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो वो देख लेते हैं। देखिए इसके राइटर हैं Leo Tolstoy और वो एक फेमस रशियन ऑथर थे, मतलब रशियन राइटर थे, और वो वर्ल्ड के सबसे बड़े, एक सबसे बड़े नॉवलिस्ट भी थे। नॉवलिस्ट मतलब जो बड़े बड़े नॉवेल्स लिखते हैं, राइटिंग लिखते हैं, बड़ी बड़ी कहानियाँ लिखते हैं। उनका जन्म जो है एक बहुत ही फेमस एरिस्टोक्रेटिक फैमिली में हुआ था, मतलब बहुत ही well settled, rich, hi fi class के जो लोग होते हैं ना, उन्हें एरिस्टोक्रेटिक बोलते हैं। तो ऐसी एक फैमिली में उनका जन्म हुआ था और उनके पेरेंट्स जो है, उनके पेरेंट्स की डेथ हो गई थी जब वो बहुत ही छोटे थे, बहुत ही यंग थे। उनको और उनके जो सिबलिंग्स हैं, उनके भाई बहन को जो है उनके रिलेटिव्स ने ही पाल पोस के बड़ा किया था। He was mainly taught at home, वो जो है ज़्यादातर उनकी पढ़ाई जो है घर में ही हुई, ट्यूशन वगैरह से, है ना, ट्यूटर्स आकर पढ़ाते थे। और देन लेटर ऑन वो कज़ान यूनिवर्सिटी में गए आगे लॉ की पढ़ाई करने के लिए। उसके बाद वहाँ से भी Leo Tolstoy ने जो है अपनी यूनिवर्सिटी को वहाँ पर भी उन्होंने छोड़ दिया था अपने पढ़ाई के आधे में। और उसके बाद उन्होंने कुछ समय आर्मी में काम किया था और लेटर ऑन उन्होंने अपनी राइटिंग शुरू कर दी थी, उन्होंने लिखना शुरू कर दिया था। उनकी लिखने में बहुत बड़ी रुचि थी और उनके कुछ रिमार्केबल क्रिएशंस, मतलब उनका जो बहुत ही फेमस राइटिंग्स हैं उसमें से एक है वॉर एंड पीस और अन्ना करेनिना। ठीक है, ये उनके जो दो फेमस राइटिंग्स हैं उनका नाम दिया गया है।
तो ये तो ये यहाँ पे Leo Tolstoy के बारे में बताया गया है और उन्होंने ही ये कहानी भी लिखी है Elias, ठीक है, जो कि आज हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो ये भी उन्हीं की एक राइटिंग है। सो Elias यहाँ पर एक आदमी का नाम है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है Elias, ठीक है, और ये है उसकी वाइफ, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं इन दोनों के बारे में ये कहानी है। Once there lived a man called Elias in Ufa. तो वहाँ एक बार की बात है, तो एक आदमी रहता था, उसका नाम Elias था, जो कि उफा में रहता था। तो ये जगह का नाम है। Elias father died after one year of Elias marriage. और Elias की शादी के एक ही साल बाद उनके पापा की भी डेथ हो गई थी। He did not leave him much property. और उनके पापा Elias के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी मतलब बहुत ज़्यादा धन छोड़कर नहीं गए थे। Elias then had only seven mares, two cows and about a score of sheep. तो Elias के पास उस समय जब उनके पापा की डेथ हो गई थी तो Elias के पास सिर्फ सेवन मेयर्स थे। मेयर्स अभी हमने देखा फीमेल फीमेल हॉर्स को मेयर मेयर्स बोलते हैं, ठीक है। और उनके पास दो गाय थी, दो काउ थे और एक स्कोर ऑफ शीप था, मतलब बहुत ग्रुप, एक ग्रुप ऑफ शीप उनके पास था, ठीक है। तो ये कुछ एनिमल्स थे जो उनके पापा उनके लिए छोड़ के गए थे। इसके अलावा बहुत ज़्यादा उन्होंने कुछ भी नहीं Elias के लिए छोड़ा था। Then he was a good manager and soon began to acquire more. पर Elias जो है बहुत ही अच्छे से चीज़ों को मैनेज करता था और इसी कारण उन्होंने जो है बहुत अच्छे से काम किया और वो ज़्यादा एक्वायर करने लगे, मतलब वो ज़्यादा ज़्यादा रिच होते चले गए। वो उनका जो लेवल है, उनका जो पोजीशन है वो और अच्छा होते ही चला गया। He and his wife worked from morning till night. वो वो Elias और उनकी पत्नी जो है दोनों सुबह शाम काम करने लगे पैसे कमाने के लिए। Rising earlier than others and going late to bed. तो वो सबके उठने से पहले उठ भी जाते थे और सबके सोने के बाद भी काम करते रहते थे। सो वो दिन रात मेहनत करते थे, सुबह से लेकर शाम तक वो काम करते रहते थे। His possessions increase year by year. उनके, उनका पोजीशंस मतलब उनके पास जो भी सामान था, जो भी चीज़ें थी, जो जो उनके पास था वो जो है बढ़ते गया, मतलब वो रिच होते गए, यही बता रहे हैं। Then Elias gradually acquired great wealth. Gradually मतलब धीरे धीरे Elias बहुत ज़्यादा एक्वायर करने लगे, बहुत सारी चीज़ें वो हासिल करने लगे, एक्वायर करने लगे, मतलब वो उनके पास आने लगा बहुत सारी चीज़ें और उनका वेल्थ जो है बहुत अच्छा हो गया, मतलब वो रिच होते चले गए, अमीर बनते चले गए। At the end of thirty five years he had two hundred horses, one fifty heads of cattle and twelve hundred sheep. जब वो थर्टी फाइव ईयर्स के हो गए तब तब तक उन्होंने अपने पास, तब तक उनके पास जो है 200 हॉर्सेस आ गए थे। तो पहले आपने देखा होगा बहुत ही कम एनिमल्स उनके पास थे, जो उनकी जो वो एनिमल फार्मिंग करते थे, बहुत ही कम एनिमल्स उनके पास थे, फार्म एनिमल्स। लेकिन फिर धीरे धीरे उन्होंने इतने सारे एनिमल्स खरीदे और उनको और उनकी फार्मिंग करने लगे कि वो 200 हॉर्सेस हो गए, 150 हेड्स ऑफ कैटल और शीप इतने सारे, और 1200 शीप उनके पास आ गए थे। He hired men and women to work for him. और फिर उन्होंने जो है हायर किया, मतलब उन्होंने रखा अपने पास कुछ आदमियों को और कुछ औरतों को काम करवाने के लिए, मतलब अपने अंडर काम करवाने के लिए उन्होंने कुछ काम वालों को भी अपने पास रखा। They tended his flocks, herds, milked his mares and cows and made kumis. तो Elias ने अपने सारे फार्म एनिमल्स का बहुत अच्छा ध्यान रखा। टेंडर्ड मतलब उनकी बहुत अच्छी केयर की। So his flocks and herds मतलब ये जो वर्ड्स हैं ये दिखाते हैं ग्रुप ऑफ एनिमल्स, ठीक है, जैसे flock of sheep, herd of sheep, herd of cow, उसका मतलब होता है कि बहुत सारे एनिमल्स का ग्रुप। तो उस ग्रुप के लिए ये वर्ड्स यूज़ किए गए हैं। और milked his mares and cows, और वो अपने मेयर्स और काउ में से उन्होंने वो दूध भी निकालते थे और उसमें से कुमीज़ बनाते थे। तो कुमीज़ देखिए यहाँ पे बताया गया है कि एक स्पेशल काइंड ऑफ ड्रिंक है, कुछ ड्रिंक है जो वो बनाते थे, उसका नाम है कुमीज़, ठीक है। एंड वो क्या बनाते थे, बटर बनाते थे और चीज़ बनाते थे, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो मिल्क से ही बनती है। तो इतना सारा वो काम करते थे और अच्छे से कमाने भी लग गए थे। Elias had an abundance of everything and everyone in the district envied him. So ऐसे ऐसे करते करते इनके पास जो है बहुत सारा अबंडेंस, मतलब बहुत ही ज़्यादा मात्रा में उनके पास सामान भरने लगा, वो रिच होते चले गए और सारे लोग उस डिस्ट्रिक्ट में उनके बारे में बातें किया करते थे। सभी की इच्छा रहती थी कि वो भी Elias के जैसे बन पाए, सभी के लिए वो जो है एक रोल मॉडल की तरह बन गए थे। Influential people heard of him and wanted to acquainted with him. So influential people मतलब बहुत, सो बहुत ही ऊंचे ऊंचे लोग जो उनसे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुआ करते थे, उनसे जो बहुत ज़्यादा प्रभावित कुछ लोग हुआ करते थे, जो उनके बारे में सुनते थे, जो है रिलेशन बनाए रखना चाहते थे और उनके लिए भी बहुत सारे, मतलब बहुत सारे लोग उनसे मिलने भी आया करते थे। People from distant places visited him, ठीक, तो जो भी दूर दूर से इनके बारे में सुनता था वो दूर दूर से आते थे और इनको विजिट करते थे, इनसे मिलकर जाते थे। He welcomed everyone and gave them food. तो ये Elias जो है सभी को बहुत ही प्यार से उनका वेलकम करते थे और सभी को खाना भी खिलाया करते थे जब वो उनसे मिलने आते थे। Elias had 3 children. Elias के 3 बच्चे थे, ठीक है, उसमें से 2 सन्स थे, 2 बेटे थे और एक बेटी थी। Then he married them all off. उन्होंने सभी का जो है शादी भी करा दिया था, तीनों बच्चों की शादी भी हो गई थी। When he was poor his sons had worked with him. जब वो गरीब था, जब Elias गरीब था, उसके सन्स, उसके बेटे जो है उनके साथ काम करते थे, Elias के साथ, अपने पापा के साथ काम किया करते थे।
They looked after the flocks and herds themselves. तो बच्चे कैसे हेल्प करते थे? वो जो है फ्लॉक्स को, मतलब वो जो पूरा शीप है, पूरा हॉर्सेस है, उनके जो झुंड को जो है ना, पूरे एनिमल्स को उनकी देखभाल करने में जो है वो Elias की मदद किया करते थे। But when Elias grew rich, और उसके बाद जब Elias अमीर हो गए, they got got spoiled. Spoiled मतलब ख़राब हो जाना। और जैसे ही Elias जो है रिच हो गए तो उसके बच्चे भी जो है ख़राब हो गए, मतलब बिगड़ गए, उनका भी जो स्वभाव है वो बिगड़ते चला गया। पैसे आने लगे तो उनकी भी आदतें खराब होने लगी। The eldest was killed in a brawl. तो जो एल्डेस्ट है, जो सबसे बड़ा बेटा था उनका, सबसे बड़ा, वो जो है मारा गया एक ब्रॉल में, एक मतलब किसी लड़ाई में, मतलब जब लोगों के आपस में लड़ाई होती है तो, तो कोई किसी को मार देता है, तो इसी तरीके से जो Elias का सबसे बड़ा बेटा था वह वह ऐसे मारा गया था। And the younger one stopped obeying his father. और जो सबसे छोटा बेटा था उसने भी अपने पिताजी का यानी Elias का कहना मानना बंद कर दिया था। ओबे करना मतलब कहना मानना, ठीक है, तो वो भी उसने बंद कर दिया था। सो दे लिव्ड सेपरेटली, तो वो अब सभी जो है अलग अलग रहा करते थे, मतलब वो साथ में जो है फैमिली प्यार ये सब नहीं था, सब अलग अलग रहने लग गए थे। Elias gave his son a house and some of the cattle. तो जब अलग अलग रहने लगे तो Elias ने अपने दूसरे बेटे को, क्योंकि एक बेटे की तो मृत्यु हो गई थी, मर गया था वो, तो दूसरे बेटे को जो है उन्होंने एक घर दे दिया था और कुछ कैटल्स भी दे दिए थे। कैटल, कुछ कैटल मतलब कुछ गाय भी उन्होंने दे दी थी। This diminished his wealth. Diminished मतलब आ, कम हो जाना, तो इससे जो है Elias का धन, उसकी जो दौलत है वो भी थोड़ी सी कम हो गई थी, क्योंकि उसके फैमिली में भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है चल रही थी। देन उसके बाद soon many of his sheep died due to a disease. और कुछ समय बाद Elias के जो कुछ शीप हैं वो मर गए थे क्योंकि उन्हें कुछ बीमारी आ गई थी, कुछ एनिमल्स की बीमारी आ गई थी, ठीक है, तो इससे जो है बहुत सारे शीप जो है मर भी गए थे। This was followed by a bad harvest and then से जो है आगे जाकर बहुत ही बैड हार्वेस्ट हुआ, मतलब फिर जो है उनका जो बिजनेस था, जो वो उनका जो फार्मिंग था वो सब जो है डाउन हो गया, कम हो गया, मतलब अच्छे से चल नहीं रहा था, तो उनके जो पैसे हैं वो भी कम होते जा रहे थे। And the Kyrgyz stole his best herd of horses. और उनके जो कुछ बेस्ट हर्ड ऑफ हॉर्सेस थे, मतलब जो बेस्ट हॉर्सेस थे, किर्गिस ने उसकी भी चोरी कर ली थी। तो किर्गिस मतलब ऐसा लोग, ऐसे लोग जो जो है सेंट्रल एशिया में रहते हैं, ठीक है, जो से कुछ लोग हैं जो सेंट्रल एशिया में रहते थे, जो मंगोलियन रेस से बिलोंग करते थे, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, उनका और धन जो है और वेल्थ उनका कम होते ही चला गया। His wealth decreased and he had to sell off his carpets, furs, saddles, tents and the remaining cattle. तो उनका जो धन है, उनका दौलत और कम होते चला गया और इसी कारण उन्हें बहुत सारी चीज़ें अपने पास की बेचने पड़ी, जैसे कि कारपेट्स जो वो यूज़ करते थे, फर्स जो कपड़े होते हैं, एंड then सैडल्स जो घोड़े पर चढ़ने के लिए जो घोड़े के ऊपर चढ़ने के लिए जिसे यूज़ करते हैं वो, and tents and remaining cattle, और बचे हुए जो काऊ, ये सब जो है उनको बेचने पड़े। His son who had parted, और एक और जो उनका छोटा बेटा था जो उनके घर से चला गया था, went to a far off country and his daughter was dead. तो उनका जो छोटा बेटा था वो वो भी अपने फैमिली को छोड़कर बहुत ही दूर जाकर बस गया था किसी और कंट्री में, और उनकी जो एक बेटी थी उनकी भी डेथ हो गई थी, वो भी मर चुकी थी। तो अभी Elias के पास कुछ नहीं था, बस उसकी पत्नी थी, ठीक है, और सारी दौलत भी उनकी कम हो गई थी। ही एंड हिज वाइफ, सिर्फ वो और उनकी पत्नी थी, और पत्नी का नाम क्या था? शिमशिमागी, ठीक है, हैड ग्रोन ओल्ड। अब दोनों जो है बूढ़े हो रहे थे, Elias और उनकी पत्नी शिमशिमागी, ठीक है। There was no one to look after them, और उनकी देखभाल करने के लिए और कोई नहीं था क्योंकि तीनों बच्चे थे, तीनों बच्चे अब नहीं रहे थे, ठीक है, उनके पास। देन देयर नेबर, फिर उनका पड़ोसी था Mohammad Shah, lived comfortably and was a good man. और उनका एक पड़ोसी था जिनका नाम था मोहम्मद शाह, वो बहुत ही आराम से रहते थे, मतलब उनकी पोजीशन बहुत अच्छी थी और वो एक अच्छा इंसान भी था। ही हैड पिटी, तो उनको जो है Elias के ऊपर दया आती थी क्योंकि Elias को वो हमेशा याद करते थे अपनी हॉस्पिटैलिटी के लिए। हॉस्पिटैलिटी मतलब जब हमारे घर में कोई आता है हम जिस तरीके से उनका स्वागत करते हैं, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो मोहम्मद शाह भूले नहीं थे क्योंकि जब Elias रिच हुआ करते थे, जो भी उनके पास आता था वो उनकी बहुत ही अच्छे से देखभाल करते थे जो भी उनके घर में आता था। मोहम्मद शाह इन्हीं बातों को याद रखते थे और वो Elias को अभी भी इज्जत देते थे। सो एक बार वो Elias से मिलने आए और उन्होंने कहा, come and live with me. So वो आदमी कहता है कि आ जाओ Elias, हमारे साथ रहो, क्योंकि Elias बूढ़े हो गए थे और उनको देखने वाला कोई नहीं था। Elias, you and your old woman, तो वो कहता है कि तुम और तुम्हारी पत्नी तुम दोनों आ जाओ और मेरे साथ रहो। In summer you can work in my melon garden as much as your strength allows. तो वो कहते हैं कि और जब समर आएगा तो तुम मेरे मेलन गार्डन में काम कर सकते हो। मेलन गार्डन मतलब उन्होंने उनका जो वाटरमेलन मस्क मेलन का गार्डन है उनकी देखभाल तुम कर सकते हो, मतलब वहाँ पर तुम काम भी कर सकते हो जितना कि तुम्हारा स्ट्रेंथ अलाउ करता है, मतलब जिन जितनी तुम्हारी ताकत है, जितना तुम कर सकते हो उतना तुम काम कर सकते हो। And in winters feed my cattle, और जब सर्दी आएगी तो मेरे कैटल्स को, मतलब मेरी जो गाय हैं, जो भी उनके जो फार्म एनिमल्स हैं, उनको तुम खाना भी दे सकते हो। मतलब वो कहते हैं कि तुम मेरे साथ रहो और ये काम भी तुम कर सकते हो मेरे लिए, ठीक है। व्हेन यू नीड एनीथिंग, और जब भी तुम्हें कुछ भी चाहिए होगा, टेल मी, I you shall have it. तो जब भी तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तुम मुझे बता सकते हो और वो मैं तुम्हारे लिए लाऊंगा, मतलब तुम्हें वो चीज़ मिल जाएगी। Elias थैंक्ड हिज नेबर. ये सुनकर Elias जो है अपने पड़ोसी को थैंक यू कहते हैं क्योंकि वो बहुत क्योंकि उन्हें बहुत अच्छा लगता है कि पड़ोसी उनके लिए केयर करते हैं। He and his wife began to work as labourers and did all the work sincerely. और जैसे कि उन, उनके पड़ोसी ने कहा वैसे ही Elias और उनकी पत्नी दोनों जो है मोहम्मद शाह के लिए काम करने लगते हैं लेबरर्स की तरह। मतलब जैसे काम वालों को लेबरर्स बोलते हैं जो काम करने आते हैं ना, तो ऐसे वो दोनों भी काम करने लगते हैं और सिंसियरली मतलब बड़े ही ईमानदारी से वो अपना काम करने लगते हैं। They found it hard in the beginning. शुरुआत में उन्हें बहुत मुश्किलें फेस करनी पड़ी, उन्हें मुश्किल लग रहा था, but got used to the work. और धीरे धीरे उनको जो है उसकी आदत लग गई थी क्योंकि उनको इतनी आदत नहीं थी। पहले वो बहुत रिच थे तो वो इतना काम नहीं करते थे, फिर अचानक से जब उन्हें इतना सारा काम करना पड़ा, उन्हें मेहनत करनी पड़ी तो उन्हें थोड़ी प्रॉब्लम्स हुई, बट लेटर ऑन वो जो है यूज्ड टू हो गए थे। They were not lazy at all. वो बिल्कुल भी लेजी नहीं थे, वो बिल्कुल भी कामचोर नहीं थे, है ना, बिल्कुल भी आलसी लोग नहीं थे। Then one day Mohammad Shah's relative came to visit from far. फिर एक बार मोहम्मद शाह के जो रिलेटिव्स हैं, मतलब मोहम्मद शाह के रिलेटिव्स उनसे मिलने आते हैं कहीं दूर से। After preparing and offering them food, Elias finished the work. So उनको खाना पानी देने के बाद Elias जो है अपना काम ख़त्म करता है। Mohammad Shah told one of his guest about Elias and he said. फिर मोहम्मद शाह जो है अपने गेस्ट को, मोहम्मद शाह जो है अपने गेस्ट को जो उनके घर में आए थे ना, उनको Elias के बारे में बताते हैं और कहते हैं that he was aware of Elias and his fame. Mohammad Shah अपने गेस्ट को Elias के बारे में बताते हैं क्योंकि Elias उन्हीं के घर में काम करते थे। तब वो गेस्ट भी कहता है कि मैं उनको जानता हूँ कि वो Elias के बारे में जानते हैं और उनकी फेम के बारे में, मतलब वो कितने फेमस हुआ करते थे उन दिनों में, तो उसके बारे में भी उस गेस्ट को भी पता थी, तो वो ऐसा कहता है। Then Mohammad Shah told his guest that one that the old man and his wife worked for him. फिर मोहम्मद शाह अपने गेस्ट को बताते हैं कि ये Elias और उनकी जो पत्नी है अब वो मेरे लिए काम करते हैं, मतलब वो उनके घर में लेबरर की तरह काम करते थे। The guest was shocked and said, तो ये सुनकर उनका जो, उनके जो गेस्ट हैं वो शॉक हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने सुना था कि Elias एक टाइम में बहुत ही फेमस रिच मैन थे और वो ये सुनकर चौंक जाते हैं कि वो अभी इनके नीचे काम कर रहे हैं। तो उनके गेस्ट भी शॉक हो जाते हैं और वो कहते हैं fortune turns like a wheel. Fortune मतलब जो हमारी किस्मत है वो किसी भी समय बदल सकती है, क्योंकि किसी टाइम में वो इतने अच्छे पोजीशन में रहा करते थे और आज वो किसी के घर में नौकर की तरह काम कर रहे हैं। तो उनके गेस्ट भी कहते हैं कि देखो किस्मत भी कैसी चीज़ है जो कभी भी बदल जाती है, पहिए की तरह, टर्न्स लाइक अ व्हील मतलब एक पहिए की तरह वो कभी भी बदल सकती है।
One man it lifts and another it sets down. तो किस्मत भी ऐसी चीज़ होती है कि कभी वो किसी को बहुत ही ऊपर चढ़ा देता है और और फिर बाद में वो उसको नीचे भी ले आता है। मतलब कभी भी समय किसी का एक जैसा नहीं चलता, कभी कुछ अच्छा चल रहा होता है तो कभी कुछ फिर बुरा भी आ सकता है। तो ये सब किस्मत की बात है, इस तरीके से उसके गेस्ट कहते हैं। Does not the old man grieve over all that he has lost? तो वो पूछता है कि तो क्या ये आदमी, क्या ये Elias जो है दुखी नहीं है जो उसके साथ हुआ, क्या उसे दुख नहीं है जो कि कि उसने जो है अपना सब कुछ खो दिया। So the guest called Elias, तो वो गेस्ट जो है फिर Elias को बुलाते हैं and his wife and spoke to them. वो गेस्ट जो है Elias और उनकी पत्नी से पूछता भी है क्या उनको दुख नहीं हो रहा इतना सब कुछ खो देने के बाद। तो फिर Elias कहते हैं, Elias said, if I were to tell you what is happiness and what is misfortune, you would not believe me. तो Elias कहते हैं कि अगर तुम मुझसे पूछोगे कि खुशी क्या है, हैप्पीनेस क्या है और मिसफॉर्चून मतलब बुरी किस्मत सब क्या है, तो अगर जब अगर मैं तुम्हें बताऊंगा तो तुम मेरा विश्वास नहीं करोगे। You had better ask my wife, इसलिए अच्छा होगा कि तुम मेरी पत्नी से पूछो, ये बात मेरी वाइफ आपको बताएंगी। तो फिर उनकी पत्नी कहती है, his wife said, my old man and I lived for fifty years looking for happiness. तो फिर पत्नी कहती है उनकी कि मैं, मेरा बूढ़ा आदमी मतलब मेरे हस्बैंड और मैं, हम दोनों जो है पचास साल से जी रहे हैं हैप्पीनेस की तलाश में, हम खुशी के लिए मतलब खुशी को खोजने के लिए हम जो है जी रहे हैं एंड हम हमें जो है वो खुशी कभी नहीं मिली, एंड not finding it मतलब आज तक हमें वो खुशी मिली भी नहीं। When we were rich, और जब हम रिच थे, जब हम अमीर थे, we had no time to talk to one another, हम दोनों के पास एक दूसरे से बात करने के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं था क्योंकि वो बहुत ही बिजी थे अपने अपने काम में। We spend much time looking after the visitors, और हमारा सारा समय जो है विजिटर्स को देखने में ही चला जाता था क्योंकि उनसे जो है काफ़ी लोग मिलने आया करते थे, तो उनको देखने में, उनका स्वागत सत्कार करने में ही हमारा जो है सारा दिन सारा समय जो है निकल जाया करता था। इसके अलावा getting work done from our labourers and worrying about our cattle, और उसके बाद हम बिजी रहते थे अपने काम वालों से काम करवाने में क्योंकि उनके अंडर तभी बहुत सारे लेबरर्स काम करते थे, तो उनसे काम करवाने में और जो है अपने कैटल्स के बारे में मतलब जो उनके गाय, जो वो फार्म, जो उनके सारे फार्म एनिमल्स थे उनकी देखभाल में, इसी में उनका जो है सारा समय निकल जाया करता निकल जाया करता था और वो हमेशा बिजी रहते थे, उन्हें कभी भी एक दूसरे से बात तक करने का मौका वक्त नहीं मिलता था। Besides, my old man I used to disagree, yell and have a row.
बिसाइड्स मतलब इसके अलावा माय ओल्ड मैन मतलब मेरे हस्बैंड Elias और मैं हमेशा एक दूसरे के साथ डिसएग्री करते थे, मतलब हमेशा हमारी सोच भी अलग रहा करती थी, हमारी बा हमारे बीच में अक्सर झगड़ा हुआ करता था। येल करना मतलब चिल्लाना, हम एक दूसरे के ऊपर चिल्लाते थे, बात करते थे एंड बहुत सारे फाइट्स भी हुआ करते थे। रो मतलब फाइट, एक दूसरे के बीच में जब फाइट होता है, ठीक है। तो ऐसे ही हमारा वक्त निकलता गया था क्योंकि इतनी सारी चीज़ें उन्हें देखनी पड़ती थी तो उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ भी होती थी। तो ये सारी बातें जो है Elias की वाइफ जो है गेस्ट को बताकर बताते हुए कहते हैं। Now my husband and I live peacefully with nothing to quarrel about. पर अभी मैं और मेरे हस्बैंड जो है बहुत ही पीसफुली रहते हैं, मतलब बहुत ही शांति से, बहुत ही काम रहते हैं बिना किसी झगड़े के, क्योंकि हमें अभी कुछ टेंशन ही नहीं है, क्योंकि अभी उनके पास लड़ाई करने का कोई रीज़न ही नहीं है। तो अभी उनका जो लाइफ है बहुत पीसफुली गुजरता है, कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा, कोई टेंशन नहीं, क्योंकि अभी उनके लाइफ में कुछ है भी नहीं। So we have nothing to worry about and just think how best to serve our master. So अभी हम दोनों के पास सोचने के लिए भी कुछ नहीं है, जस्ट हम इतना सोचते हैं कि हम कितने अच्छे से अपने मास्टर की सर्विस करेंगे। मतलब जहाँ पर अभी वो काम करते हैं उनको बस इतना ही सोचना है कि अपने मास्टर के अंडर अच्छे से हमें काम करना है, बस इसके अलावा और अब वो कुछ नहीं सोचते। मतलब अब इसीलिए उनके बीच में अभी कोई लड़ाई भी नहीं होती। We work as much as we can and we get food and clothes. हम जितना हमसे काम हो सकता है हम दोनों करते हैं और उसी के बदले में हमें खाना भी मिलता है और कपड़े भी मिलते हैं पहनने के लिए। यानी उनका जीवन जो है बहुत ही सिंपल हो चुका है और इसी कारण अब उन्हें कोई टेंशन नहीं है लाइफ में और अभी वो पहले से भी ज़्यादा खुश हैं। We have fur to wear and fuel to burn when it is cold. अभी हमारे पास फर है पहनने के लिए, मतलब सर्दी में अभी हमारे पास कपड़े हैं, मोटे-मोटे कपड़े हैं ना, तो उनको फर बोलते हैं, तो वो अभी हमारे पास है पहनने के लिए। और हमारे पास फ्यूल है जलाने के लिए, मतलब वो खाना भी अपना बना पा रहे हैं, तो उनका जो बेसिक लिविंग है वो अभी अच्छे से चल रहा है। व्हेन इट इज़ कोल्ड मतलब जब सर्दी होती है तो वो आग भी जला सकते हैं, तो इतना अभी उनके पास है। And we have all the time to talk. और तो जैसा कि अभी उनके लाइफ में कुछ नहीं है तो उनको बहुत समय मिलता है एक दूसरे से बातें करने का और एक दूसरे के साथ वक्त गुजारने का। And the time to pray, और हमारे पास टाइम रहता है कि हम भग-, भगवान से भी प्रे करते हैं, मतलब अभी उनका टाइम जो है बहुत ही पीसफुली गुजर रहा है।
At last we have found happiness, और लास्ट में अभी जाकर हमें मिल रही है हैप्पीनेस, मतलब अभी हम जो है इस स्टेज पर, लाइफ के इस स्टेज पर हम जो है खुश हैं। पहले हम जब रिच थे हमारे पास बिल्कुल भी वक्त नहीं था हम खुश भी रह सके, पर अभी जो है हम, हमारी लाइफ ऐसे जा रही है कि हम जो है लाइफ में खुश हैं। ये सब वो गेस्ट को बताते हैं और द गेस्ट इनिशियली लॉफ्ड, और जैसे ही ये गेस्ट ये सब सुनते हैं, पहले इनिशियली मतलब सबसे पहले वो हंसने लगते हैं, and but soon realised that what Elias was saying was indeed the truth of life. So पहले तो उनके गेस्ट जो है ये सब सुनकर हंसने लगते हैं, बट लास्ट में वो रियलाइज़ करते हैं, मतलब उन्हें विश्वास होता है, उन्हें यकीन होता है कि ये सब जो है Elias जो कह रहे हैं वो सच है, यही है जीवन का सत्य, ट्रूथ ऑफ लाइफ, मतलब यही ज़िंदगी का सत्य है, यही हकीकत है कि तो जो जीवन की खुशी है वो कभी भी हमें पैसे से नहीं मिलती है। खुश रहने के लिए बहुत ही वेल्दी होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही रिच होने की भी ज़रूरत नहीं है, है ना। खुशी हर छोटी-छोटी चीज़ में हम जो है खुशियाँ ढूंढ सकते हैं। तो यही है जीवन का सत्य। इस तरीके से उनके गेस्ट भी समझ जाते हैं Elias के लाइफ के एग्जाम्पल और उनकी कहानियों को सुनने के बाद। सो यही आपका चैप्टर है Elias, ठीक है। तो हमने भी इस चैप्टर से, इस स्टोरी से यही सीखा, खुश रहने के लिए बहुत सारा सामान होना, बहुत सारी चीज़ें होना, बहुत ही धनी होना, इन सब की ज़रूरत नहीं है। हम छोटी-छोटी चीज़ों में भी खुशियों को ढूंढकर खुश रह सकते हैं। सो यही हमने आज इस स्टोरी से भी सीखा। सो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। देन बैक एक्सरसाइजेस हैं जो आपको इस तरीके से कंप्लीट करना है, आप देख सकते हैं। सो होप आपको लेसन भी समझ में आया होगा। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।